दिपिका पादुकोन की पहली हॉलिवुड फिल्म ट्रिपल एक्स रिटर्न ओफ जैंडर केज आज फाइनली थेटर्स पर आ गई है हॉलिवुड डारेक्टर डीजे कारूसो के डारेक्शन में बनी इस फिल्म में दिपिका पादुकोन के अलावा विन डीजल, डॉनी येन, रूबी रोज और नीना डोब्रेव में रोल में है भारत में इस फिल्म को लेकर लोग काफी एक्साइटेड थे लेकिन क्रिटिक्स रिव्यू के नजरिये से अगर देखा जाए तो शायद ये फिल्म उम्मीदों पर खरी नहीं उतरती इस फिल्म को लेकर क्रिटिक्स का कहना है कि फिल्म का डायरेक्शन अच्छा है एक्शन सीक्वेंस बहतरीन तरीके से शूट किये गए हैं और साथ ही लास्ट का क्लाइमेक्स और बीच के कुछ सीन्स काफी उम्मीदा है सिनेमेटोग्राफी और लोकेशन भी बहुत बढ़िया हैं लेकिन एक बात साफ कर दे कि अगर इस तरह की अक्शन फिल्मे या हॉलिवुट के स्टाइल को आप पसंद करते हैं तब ही इस फिल्म को देखने जाएं क्यूंकि इसके अलावा और कुछ खास नहीं है फिल्म मे स्क्रिप्ट पर और काम किया जाता तो फिल्म बहुत ही उम्दा कहलाती इसके अलावा अगर अक्टिंग की बात करें तो फिल्म के अक्टर्स जैसे विन डीजल, रूबी रोज, क्रिस वू, नीना डोब्रेव और अन्य सभी कलाकार ने अपने रोल बखु भी निभाए हैं वही इस फिल्म से हॉल्वूड डेब्यू कर रही दिपिका पादुकोन का काम काफी उम्दा है, सबसे बड़ी बात है कि उनके अक्ट की लेंथ बहुत अच्छी है, दिपिका ने अक्शन सीक्वेंस के साथ-साथ बाकी शॉट्स में भी अच्छा प्रदर्शन किया है ओवरॉल फिल्म एवरेज है और क्रिटिक्स ने इस फिल्म को 2.5 स्टार्स दिये हैं क्रिटिक्स के रिव्यू के बाद अब ओडियन्स रिव्यू Xander Cage will be the first 100 crore movie of 2017, next Raiz, next Kabil, next Jolly LLB2 All the best, Dipika Padukone, you have completely killed it in XXX, lots of love and a big big hug Nowadays, Vin Diesel and Dipika are promoting XXX and I see her much more blushing when Vin talks about her compared to Ranbir and Ranveer XXX has got great feedback from audience, should clock a super update Yesterday eve shows opened very well too, Dipika Padukone hit alert If Dipika Padukone marries Vin Diesel, she will become DVD after marriage and their movie will be XXX DVD